महात्मा गांधी जी नमक को ही विरोध का प्रतीक क्यों चुने? महात्मा गांधी नमक के बदले पनीर को भी चुन सकते थे, प्याज को भी चुन सकते थे, खीर को भी चुन सकते थे, <coughs> लेकिन उन्होंने इन तमाम चीज़ों को नहीं चुना, सिर्फ नमक को चुना। क्यों? उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। महात्मा गांधी भली भांति जानते थे कि नमक जो है पूरे सबके लिए ज़रूरी है, गरीब के लिए ज़रूरी है, अमीर के लिए ज़रूरी है, राजा के लिए ज़रूरी है, प्रजा के लिए ज़रूरी है, सबके लिए ज़रूरी है। अगर हम नमक आंदोलन करते हैं तो जितने भी लोग हैं भारत के, लगभग सभी जाति धर्म संप्रदाय के लोग हमसे जुड़ेंगे और यह आंदोलन जो है जन आंदोलन के रूप में विकसित होगा, प्रख्यात होगा, है ना। इसीलिए जो है महात्मा गांधी जो है नमक को विरोध का प्रतीक चुने। और अंग्रेज सरकार का भी जो है इसमें क्या कह सकते हैं कि खचरपनी था। अंग्रेज सरकार भी जो है कि नमक को, नमक पर टैक्स लगा दी थी, है ना। लोग जो है कि अब बताइए कि नमक जैसा चीज़ पर अगर टैक्स लगा दिया जाएगा तो फिर लोग नमक को कैसे खरीदेगा। और जो एक बात और बता रहे हैं, जो नमक जो है आदमी खरीद लेता था, उसके बाद जो शेष नमक बिक जाता, बच जाता था, उस नमक को अंग्रेज क्या करता था, उसको नदी में प्रवाहित कर देता था, ठीक है, ताकि जो है इसको लोग यूज नहीं कर सके। इसका तो सीधा मतलब ये हो गया ना कि अंग्रेज सरकार जो है नमक जैसा चीज़ को, जिसको प्राकृतिक फ्री में लोगों को देती है, उसको जो है अंग्रेज सरकार नष्ट कर देती थी, यानी लोगों के मुंह से छीनना हो गया एक तरह से, ठीक है। लोगों के मुंह से अंग्रेज सरकार जो है नमक जैसा चीज़ को छीन लेती थी। इसीलिए महात्मा गांधी जो है नमक आंदोलन शुरुआत किए, है ना। 12 मार्च 1930 ईस्वी को, है ना, यह इस आंदोलन की शुरुआत हो चुकी थी, ठीक है। और इसमें जो 78 अनुयायियों के साथ महात्मा गांधी 241 मील की दूरी तय किए। 78 अनुयायियों के साथ 241 मील की दूरी तय किए, है ना, बताइए, ठीक है। इसको Dandi यात्रा के नाम से भी हम लोग जानते हैं। यह जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत का एक जो है कह सकते हैं कि एक हिस्सा था, है ना। सविनय अवज्ञा आंदोलन का के शुरुआत का यह एक हिस्सा था। तो आप लोग ठीक ठीक समझ गए होंगे कि महात्मा गांधी जो है नमक को क्यों चुने, क्योंकि नमक जो है जन हर एक आदमी के लिए ज़रूरी है। इसीलिए जो महात्मा गांधी चाहते थे कि यह आंदोलन जो है देशव्यापी आंदोलन हो, देश के सभी लोग हमसे जुड़े, इसीलिए वो जो है कि विरोध का प्रतीक नमक को चुने और किसी और दूसरे चीज़ को नहीं, ठीक है। तो आप लोग इसके बारे में और क्या सोचते हैं? अगर इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, और इसके बाद अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार।